हलो बच्चों आज के इस वीडियो के जो कॉंसेप्ट है वो है नीट 2004 में आया हुआ एक कोश्चन जो की बेज़्ट था यूनिट पर किसकी यूनिट निकालनी है हमको यूनिट निकालनी है यूनिट ऑफ पर्मेटिविल्टी ऑफ फ्री स्पेस इसको हिंदी में बोलते है न हमको इसकी यूनिट निकालनी है बताई भाई कोई फार्मूला आपको याद है या तो होना चाहिए फार्मूला यह था एक वन अपॉन फोर पाई एपसाइल नौट क्यू वन एक यूटू अपॉन आर इसको है कुलान फोर्स का फार्मूला है यह ठेक है इस पूरे टर्म क इधर एफ की तरफ ले हम तो एफ इन्टू यह हो जागा फोर पाई एपसाइल नौट आर इसक्वार इक्वल क्यू वन इंटू क्यू टू खायाना ठीक है यहाँ पर बच्चो जो फोर पाई टर्म है वो कॉंस्टेंट है क्या है कॉंस्टेंट है इसको हम नहीं लेंगे ब क्यू वन इंटू क्यू टू हमको एपसएल नौट की उन्ट निकारेंगे क्यूं ए सराख्थेशं में और एस इन्टू आर सपर यह निच्छे ले आकि ठीक है और यह एउनिट आपके आ जाएँए एपसिलक की नौन के बोलो भाई, फोर्स हीविट क्या होती है? न्यूटन और आर की क्या होती है? मीटर और यहाँ स्क्वार अप यहाँ पर चलिभी जाएगा ठीक है? यहाँ बटाएज देने कॉंस्टेंट यहां से बताओ इसको क्या जाएगा? एप्साले नॉट इकुल कुलाउं का स्क्वार निटन का सॉट्थ मिदीर इसका स्वारीयी कर देखने हैं या यह यूडीट होगी यह वॉपर आजेगा तो या तो यह दे रखा होगा या तो यह को लाम इस पर अपॉन न्यूटन मीटर इस पर यह सही है यानि कि इसका ओप्शन ले सही है ठीक है वह इसे हमारा आपको सब्सक्राइशन यह है कि आप इसको याद कर लो तुकि डायरेक्ट भी याद होना अच्छी आपको और इसकी कोडिंग बताया दे रहा है आपको एपसालन और पर याद करने की यह लिखा है सनम सनम और यह लिखा दो सो बारा ठीक है यहां देखो अल्टर्नेट करम में प्लस माइनस प्लस नहीं लिखा नहीं यहां प्लस यहां माइनस यहां माइनस यहां माइनस यह लिखा है प्लस मा तो बच्चों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझने आया होगा यूनिट विकालना एप्साले नौट की मिलते हैं बच्चों इसी तरह के जोग अच्छे कोशन के साथ तक तक के लिए और देश्ट